Hello friends, very good morning, Radhe Radhe, सत श्री अकाल, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। तो आज का जो ये वीडियो है पूरा टोटली डिवोटेड है कि आप अवेयरनेस आपको लेके कोचिंग से रिलेटेड, और बात करें तो कैसे कोचिंग्स वगैरह आपको मोल्ड करते हैं, आपके माइंड को मोल्ड करते हैं थ्रू एडवर्टीजमेंट, थ्रू प्रमोशंस, तो ये सारी चीज़ें हैं। और इस नए साल में मैं बस आपको एक ही सजेशन देना चाहूँगा, तो किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में एडमिशन्स लेने से पहले उसकी ऑथेंटिसिटी, उसके टॉपर्स और जो भी एडवर्टीजमेंट्स और प्रमोशंस किए जाते हैं उसको चेक करें अच्छे से कि क्या सच्चाई है, तभी जाके उसमें एडमिशन लें। तो ऐसे ही <clears throat> ये न्यूज़ थोड़ी सी पुरानी है, बट मुझे लगा कि नए साल में थोड़ी सी अवेयरनेस ज़रूर फैलानी चाहिए और एक अपने भारत देश का नागरिक होते हुए ये हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम खुद भी अवेयर बने और दूसरों को भी अवेयर करें। तो चलिए डिस्कस करते हैं। ऐसे ही एक आप छोटे से वर्ड में कह सकते हैं कि बिज़नेस का SCAM कोचिंग कैसे करते हैं। तो ये है सी सी ई सी सी पी ए, आप लोग देख पा रहे होंगे। <clears throat> तो, तो जिसका मतलब होता है central consumer protection authority, C C A का फुल फॉर्म होता है। तो C C P A central consumer protection authority, जो कि अभी हाल ही में बनाया गया है 2020 में। तो इसको 2020 में बनाया गया है। क्यों बनाया गया है? हम जैसे कंज्यूमर्स, हम जैसे एस्पिरेंट्स, हम जैसे लोग के लिए ये बनाया गया है ताकि ऐसे ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स या ग्रुप ऑफ कंज्यूमर्स के राइट्स जो हैं या उनके साथ गलत ना हो, इन सब चीज़ों को रोकने के लिए ये अथॉरिटी बनाई गई है। तो इनकी इस, इसी का जो सी सी पी ए है, इसके चेयरपर्सन हैं निधि खरे, ठीक है। तो उन्होंने बहुत अच्छी, अभी हाल ही में आप लोगों ने न्यूज़पेपर में भी देखा होगा कि कई सारे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स और कोचिंगों को इन्होंने नोटिस जारी की थी कि मिसलीडिंग को लेके और जो फॉल्स रिप्रेजेंटेशन को लेके कि गलत गलत एडवर्टीजमेंट्स, प्रमोशंस और बच्चों को मिसलीडिंग करके कैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में एडमिशन लिए जाते हैं और कैसे कराए जाते हैं एडमिशन, बच्चों को कैसे अट्रैक्ट किया जाता है, बच्चों के माइंड को कैसे मोल्ड किया जाता है। तो ये देख सकते हैं आप कि on Monday said it's probing 20 IAS coaching centers for alleged misleading advertisement and unfair trade practices of using toppers and successful candidates' names and pictures to influence prospective aspirants, briefing media सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी, तो ये मैंने पहले ही बता दिया। तो भाई इसमें <clears throat> होता क्या है कि देखिए, जो निधि खरे मैम है, ये चेयरपर्सन है सीसीपीए अथॉरिटी की, और इन्होंने लगभग मोर देन ट्वेंटी कोचिंग्स जैसे कुछ नाम दिखा देता हूँ या बता देता हूँ आपको। राव आईएएस हो गया, इकरा आईएएस हो गया, विज़न आईएएस हो गया, दृष्टि आईएएस हो गया, श्री राम इंस्टीट्यूट्स हो गया और संस्कृति आईएएस हो गया। बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स थे जिनको इन्होंने नोटिस जारी की। और उसी में से हम बात करेंगे एक बड़े इंस्टीट्यूट्स का। तो आइए पहले दिखाते हैं आपको। फ़ोटो में है, आप देख पा रहे होंगे इनको, ये हमारे गुरुजी हैं जिनको हम अवध ओझा सर कहते हैं। तो इनके बारे में बहुत अच्छे से आपको पता होगा, कहीं ना कहीं आप लोगों ने रील्स में, कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पे इनके स्पीच, इनकी बातें, इनकी मोटिवेशनल बातें <clears throat> आप लोगों ने सुना होगा। तो बात करते हैं इन्हीं की कहानी की। और ये एक पीआईबी की नोटिफिकेशन, आप पीआईबी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको इनका पूरा जो कि नोटिस है पूरा आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो बात करते हैं इन्हीं की कहानी की और इन्हीं की स्टोरी, इन्हीं की कोचिंग की स्टोरी का नोटिस है जो कि ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने डाउनलोड किया था। तो बस एक आपको आइडिया देने के लिए मैं यहाँ से चीज़ें कर रहा हूँ कि इसमें सीधी सी बात है, इसमें अब इन इनके ऊपर जो नोटिस जारी की गई थी इकरा आईएएस के ऊपर कि आप मिसलीडिंग कर रहे हैं, बच्चों को फॉल्स रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, फॉल्स एडवर्टीजमेंट और प्रमोशन करके बच्चों को आप मोल्ड कर रहे हैं उनके माइंड को, और बच्चे आपके उसमें एडमिशन्स वगैरह ले रहे हैं। तो इस नोटिस में यही कहा गया था। इनसे ये इन्होंने अपने उस पर लिखा था, जो इनकी वेबसाइट्स है उस पर लिखा था कि हमारी जो कोचिंग है वो 2018 में इस्टेब्लिश हुई थी, लेकिन इन्होंने वहाँ पे टॉपर्स जो दिखाए हैं 2015 के दिखाए हैं, 2017 के दिखाए हैं। तो ये कैसे भाई, कोचिंग ही जब 2018 में इस्टेब्लिश हुई है और आप टॉपर्स दिखा रहे हो 2015 2017 के, ये कैसे पॉसिबल है? तो इसी के इसी को लेके नोटिस जारी की गई थी और सारी चीज़ें इसमें जो रैंक होल्डर्स को शो किया आपने, ये कैसे किया? तो इसके बदले में न्यूज़ इन इनका रिप्लाई आता है कि जो हम आ, ये सारी चीज़ें हैं जो जिन, जिनका सिलेक्शन हुआ है ये सब हमारे इंस्टीट्यूट से ही हैं और कहीं ना कहीं हम लोगों ने पढ़ाया है अदर इंस्टीट्यूट्स में, तो वहीं के बच्चे हैं। तो भाई ये कैसे, मतलब आप ऐसे मानेंगे तो उसमें ना कहीं ना कहीं कई सारे टीचर्स होते हैं, कई सारे फैकल्टी मेंबर्स होते हैं, उनका भी योगदान होता है उसमें। तो ऐसे तो सबके स्टूडेंट्स होते हैं वो। तो कहीं ना कहीं ये एक मिसलीडिंग करके बच्चों के दिमाग को मोल्ड करके ये सारी चीज़ें बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूट्स करती हैं जो हमें नहीं समझ में आता। और हम अच्छे अच्छे रील्स, अच्छे अच्छे स्पीच देख के, अच्छे अच्छे उनके मोटिवेशनल बातें सुन के हम उनके कोचिंग में एडमिशन लेते हैं। हमको पता तक नहीं होता है कि क्या है असलियत, क्या है सच्चाई। तो आइए आगे कुछ दिखाता हूँ मैं आपको। तो इसी को लेके इनके ऊपर पेनाल्टी जारी की गई थी एक आप देख सकते हैं एक लाख रुपए का penalty of rupees one lakh has been imposed for false and misleading advertisement. तो भाई कई कई सारे ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं। अभी तो मैं आपको और असलियत दिखाता हूँ। यहाँ देखिए, the issue came to the notice of CCPA through the website of Iqra IAS institute establish in 2018। तो भाई इन्होंने अपने इकरा आई के वेबसाइट्स पे लिखाया है कि हमारी कोचिंग जो है 2018 में इस्टेब्लिश हुई है और उसमें जो टॉप टॉप रैंकर्स हैं, टॉप होल्डर्स हैं यूपीएससी सीएससी के, वो 2015 और 2017 के स्टूडेंट्स हैं। और factually deceiving therefore CCPA took suo motu cognized cognizance and found that along with the aforesaid false claim the institute claimed is itself as the। तो इसमें पूरा मामला यही है कि जो मैंने पहले ही बताया कि भाई गलत तरीके से उसमें दिखाया गया है, मिस रिप्रेजेंट किया गया है, फॉल्स रिप्रेजेंटेशन किया गया है कि हमारी कोचिंग तो 2018 में इस्टेब्लिश हुई थी, लेकिन अब टॉपर्स आप दिखा रहे हो 2015-17 के और बता रहे हो कि कहीं ना कहीं हमने बहुत सारी इंस्टीट्यूट्स में पढ़ाया है तो वहाँ के बच्चे हैं, तो ये कहीं ना कहीं गलत है ये सारी चीज़ें। और इनके ख़िलाफ़ नोटिस जारी कर दी गई थी जिसमें इन्होंने एक लाख रुपए की इनके ऊपर पेनाल्टी लगाई गई। अब पेनाल्टी क्यों लगाई गई? ताकि हम आप जैसे एस्पिरेंट्स इन सब चीज़ों पे बात करें और चीज़ें पता हो। तो एक एग्ज़ाम्पल और दे दूँ, अभी हाल ही रिसेंटली आप लोगों ने देखा भी होगा, शुभम सर जिनका टॉप रैंक वन था, उन्होंने अपने एक वीडियो में प्रॉपरली तरीके से बोला है। बहुत कम लोगों ने बोल, बहुत कम लोग ये चीज़ें बोलते हैं कि हाँ हम लोगों ने कई कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में जाके मॉक दिए हैं, और वो ऐसा फील कराते हैं कि जैसे तुम मेरी ही कोचिंग से पढ़े हुए हो, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। वो फ्री में सारी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। अब आगे बात करते हैं, देखिए यहाँ से ये तो बहुत बड़ा SCAM है। यहाँ से बात करें तो सी एस सी 2022 का our selection from all courses, भाई ये कोचिंग्स हैं, ठीक है, कुछ कोचिंग्स के मैंने नाम हटा दिए।
बट ऐसा एक स्क्रीनशॉट लिया था कोचिंग के उससे और जाके तो भाई <clears throat> दस में से सात टॉपर, बीस में से चौदह टॉपर, इकहत्तर, सौ में से इकहत्तर, टोटल छः सौ छः सौ चौबीस सिलेक्शन यही दे देते हैं। भाई साहब सोच लीजिए, एक हज़ार अगर वैकेंसी आती है, नौ सौ, सात सौ, आठ सौ, तो एक कोचिंग ही छः सौ चौबीस सिलेक्शन दे देता है कैसे? तो इनको ये नोटिस जारी करते हुए पूछा गया तो ये बताते हैं कि जो सारे स्टूडेंट्स हैं हमारे मॉक इंटरव्यूज़ के हैं। भाई साहब SCAM तो यहीं से चालू होता है। मॉक इंटरव्यूज़ क्या होता है? मॉक इंटरव्यूज़ भाई मतलब फ्री में मॉक दिलवा के ये सारी चीज़ें करके, बच्चा खुद मेहनत करके ये सारी चीज़ें करता है, आप फ्री में मॉक करते हो। आज तक तो ये भी कई कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की जा रही हैं कि एक एग्जांपल दे के आपको समझाता हूँ कि मान लीजिए यूपीएससी का नोटिफिकेशन आता है, ठीक है, लगभग 800-900 वैकेंसीज होती हैं, ठीक, 900 वैकेंसीज होती हैं, लगभग 10 लाख बच्चे अप्लाई करते हैं, ठीक, 10 लाख बच्चे अप्लाई करते हैं। वहीं बात करूं तो इसमें से लगभग 10,000 बच्चे प्री क्वालिफाई करते हैं और लगभग 2 से 3 हज़ार बच्चे मेंस के लिए जाते हैं, ठीक, 2 से 3 हज़ार बच्चे मेंस के लिए जाते हैं। अब होता क्या है कि कोचिंग इंस्टीट्यूट जो बड़ी बड़ी हैं उनके पास पैसे कोई कमी तो है नहीं। भैया ये कहते हैं कि आइए हमारे यहाँ फ्री में मॉक देंगे, फ्री में रहना खाना, फ्री में हम सारी सुविधाएं आपको देंगे। अब बच्चा भी सोचता है कि सही बात है, सब चीज़ सब कुछ फ्री में मिल रहा है तो हम क्यों ना जाएं, और वहाँ पे जाके आपको मॉक वगैरह दिलवाए जाते हैं। तो ऐसा आप हर कोचिंग में जाके कर सकते हैं और हर कोचिंग वाले छापते हैं कि ये मेरे यहाँ से मॉक इंटरव्यूज़ दिए थे, जबकि प्रिपरेशन नहीं की थी, प्रिपरेशन बच्चा ने खुद से किया था या किसी और कोचिंग से किया था वो मैटर नहीं करता, मॉक दिया था और इसलिए वो अपने यूट्यूब चैनल पे, अपने रील्स पे, अपने वेबसाइट्स पे शो करते हैं कि ये रैंकर्स हमारे यहाँ से हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी। बाकी आप यहाँ से देख सकते हैं 2022 की यूपीएससी परीक्षा में चयन का दावा, एक न्यूज़पेपर की कटिंग है। बाजीराव से 617 चयन हो गए, शंकर आईएएस से 336 चयन हो गए, चहल अकेडमी से तीन सौ बावन चयन हो गए, ऑप्टी प्लस से 150, एनालॉग आईएएस से चौंसठ, बायजू से दो सौ छाछठ हो गए, नेक्स्ट आईएएस से 624, दृष्टि आईएएस से 216, केएसजी खान स्टडी से छः सौ बयासी सिलेक्शन हो गए और श्री राम आईएएस से 200, कुल 3507। हम्म।
अब समझ लीजिए 2022 में चयन 933 अभ्यर्थियों का हुआ, 10 कोचिंग ने ही विज्ञापनों में 3507 सफल दिखाए। समझ लीजिए कि मतलब 933 बच्चों का ही चयन हुआ है फाइनल सिलेक्शन, और 10 कोचिंग ने एडवर्टीजमेंट में, प्रमोशन में दिखाया है कि 3507 बच्चे कैसे कैसे सफल हो गए। तो ऐसे ही आपके दिमाग को, आपके माइंड को मोल्ड किया जाता है। तो मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा पेरेंट्स और सारी चीज़ें, जो भी भाई बहन हैं, जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी एस्पायरेंट्स हैं, कि किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में एडमिशन लेने से पहले ये ऐसी गलतियों से बचें, उनके ऑथेंटिसिटी को चेक करें, ठीक है। अगर आपको समझ में आए तभी एडमिशन लें। और ये सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया पे तो बढ़ा चढ़ा कर चीज़ें दिखाई ही जाती हैं, और हम उसी के कह सकते हैं कि एक सोशल मीडिया के ग़ुलाम हो गए हैं कि हमको जैसा दिखाया जाता है हमारा दिमाग वैसा ही बनता जाता है। तो कोचिंग वाले बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूट्स होते हैं, उनके पास पैसे की कमी नहीं होती, उनके पास लोगों की कमी नहीं होती है, तो अपनी पूरी कोशिश करते हैं आपके दिमाग को मोल्ड करने के लिए। बाकी सारी चीज़ें हैं, ठीक है। आप, आपको समझदारी बस इतना दिखाना है कि अवेयर होना है, और ज़रूर जाइए कोचिंग में पढ़िए, एडमिशन ज़रूर लीजिए, और ऐसी जगह पे जाइए जहाँ पे ये सारी चीज़ें ना हो, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि छोटी कोचिंगें अपना बेस्ट देती हैं, लेकिन इन्हीं सब चक्करों में वो कहीं ना कहीं बड़े-बड़े एडवर्टीजमेंट, बड़े-बड़े कोचिंग के प्रमोशंस के थ्रू वो कहीं ना कहीं दब जाते हैं। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। बेस्ट फैकल्टी कहीं ना कहीं हम बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स में खोजते रहते हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं छोटे-छोटे इंस्टीट्यूट्स में पढ़ा रहे होते हैं। तो चलिए, I hope so यहाँ से आपको थोड़ा सा नॉलेज मिला होगा, थोड़ा सा अवेयर मिला होगा। और ऐसे ही सारी चीज़ें, इंडस्ट्री चल रही है, पूरी दुनिया चल रही है, तो एक अवेयरनेस इस वीडियो का यही मकसद था। बाकी किसी को कुछ कहना नहीं था, जो सारी चीज़ें थी असलियत वही दिखाना था। तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।